E D को मैंने दो पत्र लिखे हैं। पहला पत्र है कि जो नान घोटाला है, अभी जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा कोई भी राजनीतिक दल का हो तो उसे निष्पक्ष जांच होना चाहिए, प्रधानमंत्री जी ने कहा है।
जी। अरे क्या कर रहे हो यार?
तो मैंने E D को आज पत्र लिखा है कि नान घोटाले में C M मैडम, C M सर सबके नाम आए हुए हैं और E D के पास पहले से ही जांच चल रही है। उस समय जो जांच अधिकारी है आपके सामने, मीडिया के सामने आके उन्होंने कहा था कि पैसा उस डोमेन में गया है जहां हम जा नहीं सकते, उसकी जांच नहीं कर सकते। बहुत सारे मीडिया हाउस के पास उसकी क्लिपिंग होगी और उस समय जब उन्होंने कहा था ये पैसा उस डोमेन में गया है जहां हम जा नहीं सकते, जांच नहीं कर सकते, तो E D को मैंने पत्र लिखा है कि इसकी जांच आप कराएं। दूसरी बात यह है कि जो चीट फंड कंपनी है जिसमें रोजगार मेला आयोजित किया गया था और उसके माध्यम से बहुत सारे जो निवेशक हैं उसको एजेंट के नियुक्ति पत्र दिया गया था, जो सत्ताधारी और संवैधानिक पदों में बैठे थे उनके द्वारा वितरित किया गया था और लगभग साढ़े छः हजार करोड़ का ये घोटाला है और जिसका निवेश दूसरे जगह किया गया है, आ, मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। ये दोनों जांच के लिए मैंने E D को पत्र लिखा है।
सर आज
अब दस तारीख तक के तो वहाँ रह सकते हैं, उसके बाद तो आना ही पड़ेगा। तो आज जा रहा हूँ, दस तारीख को शाम को फिर आ जाऊँगा, आपसे दस तारीख शाम को मुलाकात होगी।
सर आज नोट
देखिए, एक बात यह है कि जो भारतीय जनता पार्टी ये दावा करती है कि हम आ, दूसरे दलों से अलग हैं, हम अनुशासित हैं, काडर बेस्ड पार्टी हैं, वो उसकी कलई खुल गई। एक बागी प्रत्याशी को प्रधानमंत्री पत्र आ, फोन करना, इसका मतलब यह है युद्ध क्षेत्र में जैसे सेनापति की बात यदि सैनिक नहीं माने तो समझ लीजिए युद्ध में पराजय निश्चित है। तो आज भारतीय जनता पार्टी के सेनापति करता धरता माननीय नरेंद्र मोदी जी ने फोन किया, उसके बाद भी उन्होंने बात उसके आदेश मानने से इनकार कर दिया है। इक्कीस इक्कीस बागी खड़े हुए हैं, अड़सठ विधानसभा है। भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष हिमाचल से आते हैं और वहाँ इक्कीस बागी चुनाव लड़ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी अब वो पार्टी नहीं रही जिसका वो दावा करते
सर आज नोटबंदी को छह साल हो गए हैं। छह साल में क्या देश की जनता को कितना?
थे। के केंद्र सरकार ने गिनती करके नहीं बताया कि कितना रुपया, कितने करेंसी है वो आर बी आई में जमा हुआ है, कितना काला धन बाहर आया है, इसके बारे में सार्वजनिक दस्तावेज प्रस्तुत नहीं किया है। जो पचास दिन की बात करते थे, आज छह साल बीतने के बाद भी आज वो काला धन कितना आया ये बताने में अक्षम रहे।
ये सर सर।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper twenty-eight.